बच्चों, हम बात कर रहे हैं वित्तीय विवरण सेकंड की, जिसमें वित्तीय विवरण हम समायोजनों के साथ तैयार करते हैं और आज हम भाग आठ में इसके अंतिम उदाहरण उदाहरण संख्या नौ और दस लेकर आए हैं। उसके बाद के वीडियोस में हम बात करेंगे अंकित प्रश्नों की। तो आइए शुरू करते हैं उदाहरण संख्या नौ। निम्न शेष कोलकाता लिमिटेड के तलपट से लिए गए हैं। आप 31 मार्च 2017 को व्यापारिक और लाभ व हानि खाता बनाएं, इस स्थिति को तुलन पत्र भी तैयार करें, यानी आपको ट्रेडिंग पीएनएल और बैलेंस शीट बनाने हैं। ये आपको तलपट दिया गया है और अब इतने एग्जाम्पल समझ जाने के बाद आपको ये बात समझ में आ गई होगी स्टूडेंट्स कि तलपट में दी गई जो मद है, तलपट के योग में जो मद शामिल है, ये जो योग लगाया हुआ है तलपट का अस्सी हजार तीन सौ, इस अस्सी हजार तीन सौ में जो मदें शामिल हैं वो वित्तीय विवरणों में चाहे ट्रेडिंग अकाउंट हो, चाहे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हो, चाहे बैलेंस शीट हो, केवल एक ही जगह आएगी। लेकिन नीचे जो समायोजन दिए जाते हैं वो कम से कम दो जगह आते ही आते हैं, तब जाकर आपका चिट्ठा अंत में जाकर दोनों तरफ से बराबर होगा। इस विशेष बात को आप ध्यान रखें। जैसे मोस्टली आपने देखा होगा क्लोजिंग स्टॉक आपको नीचे दिया जा रहा है, आपको डेप्रिसिएशन नीचे दिया जा रहा है। क्लोजिंग स्टॉक अगर आपको नीचे दिया जाए तो आप इसे ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में भी दिखाते हैं और साथ ही साथ बैलेंस शीट के असेट्स में दिखाते हैं। डेप्रिसिएशन अगर नीचे समायोजन में दे रखा है तो पीएनएल में डेबिट में खर्चे के रूप में दिखाते हैं और साथ ही साथ संबंधित संपत्ति में से बैलेंस शीट में असेट साइड में लेस करते हैं। लेकिन आज कुछ विशेष बात मैं आपको बताने जा रहा हूं, यदि क्लोजिंग स्टॉक तलपट में हो तो वो केवल बैलेंस शीट के असेट्स में आएगा, यदि डेप्रिसिएशन तलपट में हो तो वो केवल पीएनएल में आएगा, बैलेंस शीट में असेट्स में से लेस नहीं होगा। इसी तरीके से यदि accrued income, outstanding expenses, prepaid expenses या फिर अनर्ड इनकम आपको तलपट में दे दी जाए जो अब तक नीचे ही होती है, लेकिन स्टूडेंट्स वो तलपट में आ सकती है, तो तलपट की मद तो फिर एक ही जगह आएगी, तो फिर वो बैलेंस शीट में लिखी जाएगी। प्रीपेड एक्सपेंसेस और आपका क्रूड इनकम असेट साइड की ओर, और साथ ही साथ आपके जो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं और साथ ही साथ अनर्ड इनकम है वो बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड की ओर लिखी जाएगी। तो जरा इन बातों का भी विशेष तौर पर ध्यान रखें। तो आइए शुरू करते हैं। ओपनिंग स्टॉक जो कि ट्रेडिंग अकाउंट का आइटम है, फर्नीचर असेट्स में, ड्राइंग कैपिटल में से लेस होता है, कैश इन हैंड असेट्स में, परचेज ट्रेडिंग का आइटम है, विक्रय वापसी सेल्स में से लेस होगी, ट्रेडिंग अकाउंट में स्थापना व पीएनएल में, बेड डेट्स पीएनएल में, डेटर ये लिखे जाएंगे आपके असेट्स में, विक्रय पर ढुलाई कैरेज ऑन सेल, ये जहां तक है आपके हिंदी माध्यम की पुस्तकों में केवल कैरेज छपा हुआ है। और स्टूडेंट्स सिंगल अगर कैरेज होगा तो वो फिर ट्रेडिंग अकाउंट में आएगा, क्योंकि ये माना जाता है कि सिंगल अगर कैरेज दिया गया है तो वो जरूर माल खरीदने पर दिया गया है, और जब माल खरीदने पर कैरेज भाड़ा ये चुकाया जाए तो वो ट्रेडिंग का खर्चा होता है, लेकिन इसे पीएनएल में शामिल किया गया। इसी तरह से एक दो जगह आपकी बुक्स में सिंगल फ्रेट को भी पीएनएल में शामिल कर लिया गया, गलत है। अगर कैरेज हो, फ्रेट सिंगल हो तो वो ट्रेडिंग में ही आएंगे। हमने मद को रेक्टिफाई किया है ताकि हमें प्रश्न के सॉल्यूशन में, क्योंकि अगर हम सॉल्यूशन में रेक्टिफाई करेंगे तो हमें कई जगह रेक्टिफाई करना पड़ेगा, इसलिए हम कोशिश करते हैं कि हम प्रश्न में रेक्टिफाई करें। इसलिए मैंने मद को लिख दिया कैरेज ऑन सेल, और कैरेज ऑन सेल लिखते ही ये चली जाएगी पीएनएल अकाउंट में। तो प्लीज इस बात का ध्यान रखें, अगर सिंगल कैरेज है, सिंगल फ्रेट है तो वो श्योरली ट्रेडिंग अकाउंट में शामिल किया जाएगा। अब आगे अगर बात की जाए तो हम बात कर रहे हैं बीआर की। बीआर जो है वो असेट्स में आएगा, बैंक में जमा जो है वो असेट्स में आएगा, कैपिटल लायबिलिटीज का आइटम है, सेल्स ये भी ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में। इसके अलावा अगर बात की जाए तो परचेज रिटर्न जो है वो परचेज में से लेस होगी। बैंक अधिविकर्ष लायबिलिटीज में। प्रोविजन फॉर बैड डेट्स के बारे में आप जानते हैं क्या करना होता है। प्रोविजन फॉर बैड डेट्स को ओल्ड प्रोविजन मानते हुए पीएनएल में से लेस करते हैं। वो देखेंगे कैलकुलेशन किस तरीके की है। क्रेडिटर लायबिलिटीज में, कमीशन आय पक्ष की और पीएनएल में, बीपी लायबिलिटीज में, प्रशिक्षु प्रीमियम हमारी आय होता है, इसे भी हम पीएनएल के क्रेडिट में लिखेंगे। आगे की अगर बात करें तो वेजेस ट्रेडिंग का आइटम है, ट्रेड एक्सपेंसेस पीएनएल का है, बैंक चार्जेस पीएनएल का है, साधारण व्यय पीएनएल का है, सैलरी पीएनएल का है, इंश्योरेंस पीएनएल का है, पोस्टेज एंड टेलीग्राम पीएनएल का है, रेंट रेट्स एंड टैक्सेस ये भी पीएनएल का है, कॉल गैस एंड वाटर ये ट्रेडिंग अकाउंट में लिखा जाएगा। अब बात करते हैं समायोजनों की। बकाया वेतन सौ रुपए, किराया कर दो सौ रुपए, मजदूरी सौ रुपए, ये तीनों खर्चे बकाया हैं। संबंधित खर्चों में जुड़कर आएंगे, जैसे मजदूरी वो ट्रेडिंग अकाउंट में आती है तो ट्रेडिंग में जुड़कर आएगी, किराया कर पीएनएल में आते हैं, वेतन पीएनएल में आता है तो पीएनएल में जुड़कर आएंगे और साथ ही साथ बैलेंस शीट के लायबिलिटीज में जाएंगे। इसके अलावा असमाप्त बीमा पांच सौ रुपए, प्रीपेड इंश्योरेंस है तो इंश्योरेंस में से लेस होगा और बैलेंस शीट के एसेट्स में जाएगा। अग्रिम प्राप्त कमीशन पचास रुपए जो आपको प्राप्त हुआ है वो कमीशन में से लेस होगा पीएनएल में और साथ ही साथ बैलेंस शीट के लायबिलिटीज में जाएगा। बैंक जमा पर पांच सौ रुपए ब्याज प्राप्य है, हमने बैंक में कोई जमा डाल रखी है जिस पर पांच सौ रुपए ब्याज प्राप्य है, अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है तो अक्रूड इंटरेस्ट है, पीएनएल के क्रेडिट में लिखा जाएगा और साथ ही साथ बैलेंस शीट के असेट्स में लिखा जाएगा। बैंक अधिविकर्ष पर ब्याज सात सौ पचास रुपए आपको चुकाना है, खर्चा है तो पीएनएल में भी लिखा जाएगा और बाकी है इसीलिए बैलेंस शीट के लायबिलिटीज में लिखा जाएगा। फर्नीचर पर ह्रास दस परसेंट, फर्नीचर पर ह्रास फर्नीचर में से लेस होगा और पीएनएल में खर्चे के रूप में आएगा।
अंतिम स्टॉक नौ हजार रुपए दो जगह ट्रेडिंग के क्रेडिट में और बैलेंस शीट के असेट्स में आएगा। अन्य डूबत ऋण दो सौ रुपए फर्दर बैड डेट्स पीएनएल में भी आएंगे और डेटर में से लेस होंगे। देनदारों पर पांच प्रतिशत दर से जो नया प्रोविजन बनाना है वो पीएनएल में खर्चे के रूप में आएगा और साथ ही साथ बैलेंस शीट में डेटर में से लेस होगा। प्रशिक्षु प्रीमियम सौ रुपए ज्यादा प्राप्त हुआ है, अग्रिम प्राप्त हुआ है, एडवांस प्रीमियम के नाम से लेस होगा और बैलेंस शीट के लायबिलिटीज में चला जाएगा। आहरण पर ब्याज छह परसेंट की दर से लगा है, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग संस्था के लिए आय है, इसलिए इसे पीएनएल के क्रेडिट में लिखा जाएगा और साथ ही साथ बैलेंस शीट में कैपिटल में से लेस किया जाएगा। यह बात हुई आपके समायोजनों की। तो अब शुरू करते हैं आपका ट्रेडिंग अकाउंट। ट्रेडिंग अकाउंट के लिए ओपनिंग स्टॉक छह हजार दिया हुआ है, परचेज चौबीस हजार दी हुई है। तो आइए शुरू करते हैं। ओपनिंग स्टॉक छह हजार, परचेज चौबीस हजार, परचेज रिटर्न चार हजार, परचेज नेट आ जाएगी बीस हजार। और मदों की अगर बात की जाए तो हम देखते हैं सेल्स को, सेल्स दी गई है इकतालीस हजार तीन सौ और उसमें दो हजार की रिटर्न दी गई है। इकतालीस हजार तीन सौ रिटर्न दो हजार, तो ये आ गई उनचालीस हजार तीन सौ। क्लोजिंग स्टॉक आपको दिया गया है स्टूडेंट्स नौ हजार। इसके अलावा अब मैं आपसे बात करना चाहूंगा वेजेस हजार रुपए है और साथ ही साथ वेजेस के सौ रुपए बाकी बता रहे हैं, तो हजार में सौ रुपए ऐड कर कर दिखाएंगे। एक हजार वेजेस, आउटस्टैंडिंग वेजेस सौ, तो यहां लिख दें ग्यारह सौ। Coal gas and water, coal gas and water का जो अमाउंट है स्टूडेंट्स वो बताया है आपको दो हजार रुपए और कैरेज ऑन सेल को हमने सही कर लिया है, वो सिंगल कैरेज होता तो ट्रेडिंग में आता, बट हमने उसे कैरेज ऑन सेल कर लिया है। तो कॉल गैस एंड वाटर जो है टू थाउजेंड रुपीज लिख दीजिए। और अब बात करते हैं ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस की। तो क्रेडिट का अगर हम टोटल लगाएं तो अड़तालीस हजार तीन सौ रुपए योग आता है और डेबिट का अगर हम योग लगाएं स्टूडेंट्स तो उनतीस हजार सौ रुपए आता है। अगर इसका अंतर निकाला जाए तो इसका अंतर जो है स्टूडेंट्स वो आता है उन्नीस हजार दो सौ रुपए। तो आपका जो ग्रॉस प्रॉफिट हुआ वो हुआ उन्नीस हजार दो सौ और दोनों पक्षों का जो योग हुआ वो हुआ अड़तालीस हजार तीन सौ रुपए। अब बात करते हैं पीएनएल अकाउंट की, जिसमें बहुत सारी मदें हैं। तो सबसे पहले ग्रॉस प्रॉफिट को ट्रांसफर करते हैं उन्नीस हजार दो सौ। बाकी मदों के लिए हमें तलपट में आना होगा।
सबसे पहले बात की जाए तो एस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंसेस, बैड डेट्स, विक्रय पर ढुलाई, तीन मदें इधर से हैं। इसके बाद में व्यापार व्यय, बैंक शुल्क, साधारण व्यय, सैलरी, बीमा, डाक तार, किराया, ये सभी पीएनएल की मदें हैं। इनकम के रूप में अगर बात की जाए तो इनकम के रूप में आपके जो मदें हैं वो केवल एक तो कमीशन है और एक प्रशिक्षु प्रीमियम है। तो चलिए शुरू करते हैं। एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंसेस आपको चौवालीस सौ रुपए दिए गए हैं, तो सबसे पहले आप लिखें एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंसेस चौवालीस सौ। इसके अलावा कैरेज ऑन सेल नाम की जो मद है वो आपको दी गई है स्टूडेंट्स, कैरेज ऑन सेल हजार रुपए, तो कैरेज ऑन सेल को लिखें एक हजार। Trade expenses 500, bank charges 400, general expenses 1000, 500, 400 और 1000। सैलरी की बात करते हैं, आइए सैलरी आपको दे रखी है स्टूडेंट्स दो हजार रुपए और सैलरी के लिए समायोजन बताया कि सौ रुपए बाकी है, तो सैलरी में आप सौ रुपए जोड़कर लिखें, दो हजार ऐड आउटस्टैंडिंग सैलरी सौ, तो ये हो जाएगा इक्कीस सौ। इंश्योरेंस की अगर बात करें तो इंश्योरेंस पहले खर्चे के रूप में कितना है पंद्रह सौ रुपए, और इंश्योरेंस के लिए समायोजन बिल्कुल पॉइंट नंबर दो पाँच सौ रुपए। तो इंश्योरेंस का अमाउंट एक बार फिर से देखें, इंश्योरेंस का अमाउंट आपको दिया है पंद्रह सौ, जिसमें पाँच सौ रुपए असमाप्त अवधि के हैं, इसका मतलब अगले साल के हैं। तो इंश्योरेंस यहां लिखें पंद्रह सौ और प्रीपेड इंश्योरेंस पाँच सौ और ये एक हजार। तो प्रीपेड इंश्योरेंस बैलेंस शीट के एसेट्स में जाता है, ये आपको पता है। Postage and telegram, postage and telegram 500 है और रेंट रेट्स टैक्सेस 2000 है। हालांकि रेंट रेट्स टैक्सेस का समायोजन है वो अभी देखेंगे। पोस्टेज एंड टेलीग्राम 500, rates rates rent rates and taxes 2000 और शायद बकाया किराया हमें बताया गया है 200 रुपए किराया वकर, तो ये हम ऐड कर देंगे किसमें, rent and rates and taxes में। तो ये 200 हमने ऐड कर दिए तो ये हो गया 2200। अब बात करते हैं आपके समायोजनों की। तो जैसे कमीशन है वो इनकम से रिलेटेड है, तो चलिए कमीशन की बात करते हैं। कमीशन आपको कितना मिला है, तलपट में अगर देखूं स्टूडेंट्स तो कमीशन सौ रुपये मिला है और समायोजन में देखा जाए तो पचास रुपये अग्रिम है। तो सौ को अंदर लिखकर उसमें से पचास रुपये अग्रिम कमीशन लेस करके पचास रुपये बाहर लिख दीजिए। इसके बाद में अगर बात की जाए तो एक अप्रेंटिस प्रीमियम जिसे प्रशिक्षु प्रीमियम कहते हैं, क्या होता है प्रशिक्षु प्रीमियम?
व्यवसाय के अंडर जब कुछ ट्रेनिंग लेने वाले लोग आते हैं तो उनसे पैसा वसूल किया जाता है, वो होता है प्रशिक्षु प्रीमियम। तो प्रशिक्षु प्रीमियम की अगर बात करें तो प्रशिक्षु प्रीमियम यहाँ पाँच सौ रुपये है और साथ ही साथ प्रशिक्षु प्रीमियम का आपको जो अमाउंट है सौ रुपये अग्रिम बताया गया है। तो यहाँ लिखें आप अप्रेंटिस प्रीमियम 500 और एडवांस रिसीव्ड 100, तो ये आ जाएगा 400। अब और समायोजनों की बात करते हैं तो हमने ये समायोजन कर लिए। पॉइंट नंबर चार, बैंक जमा पर पाँच सौ रुपये मिलेगा। तो बैंक जमा पर अगर सीधा 500 मिलेगा तो दर तो है नहीं, इसलिए सीधा सीधा पाँच सौ रुपये एक्रूड इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट ये यहां पर भी आएगा और साथ ही साथ इनकम में शामिल किया जाएगा। इसके बाद में interest on drawing, interest on drawing के लिए छह परसेंट दर इन्होंने बताई है, तो हमें आहरण को देखना होगा। आहरण हमें दिया गया है अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ का छह परसेंट हम कैलकुलेट कर लें और उसे इनकम के रूप में दिखा दें। एक सौ अड़सठ रुपए इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है, इसे आप इनकम के रूप में शो कर दें। बैंक अधिविकर्ष पर सात सौ पचास रुपए आपको ब्याज, ये समायोजन हम पूरा कर चुके, ये कर चुके, ये कर चुके, ये कर चुके। बैंक अधिविकर्ष पर सात सौ पचास रुपए आपका खर्चा है, तो खर्चे की तरफ इसे लिखा जाएगा और साथ ही साथ बैलेंस शीट के लायबिलिटीज में लिखा जाएगा। तो इंटरेस्ट ऑन बैंक ओवरड्राफ्ट 750। फर्नीचर पर दस प्रतिशत ह्रास, तो फर्नीचर को हमें देखना होगा कितना है। तो फर्नीचर को अगर हम देखें स्टूडेंट्स तो फर्नीचर ये रहा, फर्नीचर है बारह सौ और बारह सौ का दस प्रतिशत आपको डेप्रिसिएशन लगाना है जो कि होगा एक सौ बीस रुपए। तो डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर का अमाउंट लिखे एक सौ बीस। ये समायोजन भी हो गया, ये भी हो गया, ये हम कर चुके, ये भी हम कर चुके, ये भी हम कर चुके। अब बचा समायोजन नंबर आठ, provision for bad debts, जिसका तरीका तलपट वाले बेड डेट्स में फर्दर बेड डेट्स जोड़ा जाएगा और फिर डेटर पर जितना परसेंट कैलकुलेट करने को कहा जा रहा है वो कैलकुलेट करके तीनों को जोड़कर उसमें से ओल्ड प्रोविजन को लेस किया जाएगा। तो सबसे पहले हम तलपट में देखते हैं कि हमारे पास बेड डेट्स कितने हैं। तलपट के बेड डेट्स हैं हजार रुपए, फर्दर बेड डेट्स हैं दो सौ रुपए और डेटर, डेटर हमें बताए गए हैं दस हजार। ठीक है, हजार रुपए तलपट वाले बेड डेट्स, दो सौ रुपए फर्दर बेड डेट्स। दस हजार में से दो सौ घटाएंगे पहले, तो आपके जो देनदार हैं स्टूडेंट्स वो अट्ठानवे सौ आते हैं। अट्ठानवे सौ पर आपको पांच परसेंट आयोजन कैलकुलेट करना है।
चार सौ नब्बे रुपए का आपका न्यू प्रोविजन आता है। जब इन सबको आप जोड़ते हैं तो ये आता है सोलह सौ नब्बे, यानी हजार रुपए तलपट में पहले ही पता लग चुका, साल के दौरान डूब गया। दो सौ जब हम अंतिम खाते बना रहे हैं तब पता चला दो सौ और डूब गए, तो बारह सौ तो ये हानि और चार सौ नब्बे रुपए डूबने की संभावना, तो कुल हानि हो गई सोलह सौ नब्बे। इस हानि के लिए हमने पिछले साल कोई आयोजन या कोष बनाया हुआ है तो वो हमें तलपट के क्रेडिट में मिल जाएगा। तो आपको संदिग्ध ऋणों के लिए प्रावधान दे रखा है चार सौ रुपए। अब समझ ले सोलह सौ नब्बे का कुल लॉस हुआ जिसमें चार सौ रुपए का हमने पहले से ही कोष बना रखा है, तो उस कोष को घटाने के बाद जो बाकी बचेगा वो पीएनएल अकाउंट में खर्चे के रूप में आएगा। तो यहां चार सौ लिखने के बाद ये आता है बारह सौ नब्बे रुपए। पीएनएल में आप कंप्लीट मदों को लिख चुके हैं स्टूडेंट्स। अब बात करते हैं आपके नेट प्रॉफिट की। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, योग लगाना होगा। और जब हम योग लगाते हैं तो हमारा जो योग निकल कर आता है वो योग है क्रेडिट का तो बीस हजार तीन सौ तेरह, बीस हजार तीन सौ अट्ठारह और डेबिट का योग है पंद्रह हजार दो सौ साठ। पांच हजार अट्ठावन रुपए आपका नेट प्रॉफिट आता है स्टूडेंट्स, और इसका योग है बीस हजार तीन सौ अट्ठारह। शुद्ध लाभ पांच हजार अट्ठावन की गणना करने के बाद अब बात करते हैं चिट्ठे की। सबसे पहले चिट्ठे में अगर बात की जाए तो ये जो शुद्ध लाभ पांच हजार अट्ठावन ज्ञात किया गया है इसे ले जाकर चिट्ठे के दायित्व पक्ष में पूंजी कोष में जोड़ दिया जाएगा और बाकी मदों के लिए हमें देखना होगा तलपट। तो आइए चिट्ठे की मदों को छांटते हैं। फर्नीचर असेट्स में दिखाया जाएगा, आहरण को पूंजी में से कम किया जाएगा, कैश इन हैंड को असेट्स में दिखाया जाएगा, डेटर को असेट्स में दिखाया जाएगा, बीआर को असेट्स में दिखाया जाएगा, बैंक में जमा को असेट्स में दिखाया जाएगा, कैपिटल चिट्ठे के दायित्व पक्ष में, बैंक अधिविकर्ष चिट्ठे के दायित्व पक्ष में, लेनदार चिट्ठे के दायित्व पक्ष में, देय विपत्र चिट्ठे के दायित्व पक्ष में। इसके अलावा यहां कोई मद ऐसी नहीं है जो चिट्ठे में लिखी जाए। अब बात करते हैं समायोजनों की। फर्स्ट समायोजन में तीनों ही खर्चे बाकी हैं तो तीनों ही दायित्व के रूप में दिखाए जाएंगे, outstanding salary, outstanding rent and rates, और साथ ही साथ दिखाया जाएगा आपके आउटस्टैंडिंग वेजेस। असमाप्त बीमा जो कि प्रीपेड इंश्योरेंस है चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में जाएगा। अग्रिम प्राप्त कमीशन जो कि अनर्ड आय है, एडवांस इनकम है, इसे आप बैलेंस शीट के लायबिलिटीज में दिखाएंगे। बैंक जमा पर पांच सौ रुपए ब्याज प्राप्य है, ये एक एक्रूड इंटरेस्ट है जो कि संपत्ति है, इसे चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में दिखाया जाएगा। बैंक अधिविकर्ष पर ब्याज सात सौ पचास रुपए देना बाकी है तो चिट्ठे के दायित्व पक्ष में जाएगा। फर्नीचर पर हास दस परसेंट जो लगाया वो आपने लाभानी खाते में दिखाया है। साथ ही साथ आप चिट्ठे के बैलेंस शीट में, सॉरी बैलेंस शीट के संपत्ति पक्ष में से फर्नीचर में से कम करेंगे।
क्लोजिंग स्टॉक असेट्स में दिखाया जाएगा। अन्य डूबत ऋण दो सौ रुपए जो देनदारों में से कम होंगे और जो पांच परसेंट आपने चार सौ नब्बे रुपए का आयोजन बनाया है उसे न्यू पीवीडी के नाम से आप डेटर में से लेस करेंगे। प्रशिक्षु प्रीमियम सौ रुपए अग्रिम प्राप्त हुआ, आय ज्यादा प्राप्त हो गई है इसलिए इसे चिट्ठे के दायित्व पक्ष में एडवांस अप्रेंटिस प्रीमियम के नाम से दिखाया जाएगा। और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को जिस तरीके से ड्राइंग को आप कैपिटल में से लेस करते हैं उसी तरीके से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को भी आप कैपिटल में से लेस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं चिट्ठा बनाना। उसके लिए सबसे पहले हम देखते हैं कैश इन हैंड तीन हजार है, इसके अलावा फर्नीचर बारह सौ रुपए है, डेटर दस हजार रुपए है। शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर फर्नीचर की ही बात की जाए तो फर्नीचर जो कि बारह सौ रुपए है, इसमें से एक सौ बीस रुपए घटा के एक हजार अस्सी रुपए फर्नीचर का लिखा जाएगा। कैश इन हैंड तीन हजार रुपए है। इंश्योरेंस जो है प्रीपेड, ये रहा पांच सौ रुपए इंश्योरेंस प्रीपेड है और बैंक में जमा आठ हजार रुपए है। बैंक डिपॉजिट आठ हजार, इंश्योरेंस प्रीपेड पांच सौ और एक्रूड इंटरेस्ट जो बैंक डिपॉजिट पर है वो भी पांच सौ रुपए समायोजन नंबर तीन में दिया गया है, चार में दिया गया है, बैंक जमा पर ब्याज पांच सौ रुपए। तो ये मदे हम लिख चुके हैं। इसके अलावा अब बात करते हैं डेटर की। तो डेटर सबसे पहले हमें देखने होंगे कि देनदार हैं कितने के। तो तलपट में जब हम जाते हैं तो हमें देनदार नजर आते हैं दस हजार रुपए के। तो देनदार सबसे पहले लिखें दस हजार, दो सौ रुपए फर्दर बैड डेट्स के और चार सौ नब्बे रुपए न्यू प्रोविजन के आप लेस कर दीजिए। और जब दस हजार में से फर्दर बैड डेट्स और न्यू प्रोविजन को आप लेस करते हैं तो ये बचते हैं आपके तिरानवे सौ दस रुपए, नौ हजार तीन सौ दस रुपए के देनदार आपके ये अमाउंट घटाने के बाद बचते हैं। इसके बाद में अगर बात की जाए तो इन्हें एक बार तरीके से लिख देते हैं, ये दो सौ रुपए है और ये चार सौ नब्बे रुपए है। और बीआर और क्लोजिंग स्टॉक, तो क्लोजिंग स्टॉक का जो अमाउंट है स्टूडेंट्स वो दिखाया गया है नौ हजार रुपए और बीआर का अमाउंट तलपट से देखना होगा जो कि है छह हजार रुपए, छह हजार और क्लोजिंग स्टॉक नौ हजार। अब बात करते हैं असेट साइड की।
कैपिटल बीस हजार, साथ ही साथ ड्राइंग भी देख लेते हैं अट्ठाईस सौ, कैपिटल बीस हजार, नेट प्रॉफिट पांच हजार अट्ठावन, पच्चीस हजार अट्ठावन में से ड्राइंग अट्ठाईस सौ और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग एक सौ अड़सठ रुपए आप लेस कर दीजिए, और जब आप ये लेस करते हैं तो ये बचता है बाईस हजार सत्तर रुपए, बाईस हजार नब्बे रुपए, बाईस हजार नब्बे रुपए। इसके बाद अब बात करते हैं बैलेंस शीट के बाकी मदों की। तो पहले तो समायोजनों में देखते हैं। समायोजनों में जैसे सौ, दो सौ और सौ आउटस्टैंडिंग सैलरी है सौ, आउटस्टैंडिंग वेजेस है सौ और आउटस्टैंडिंग रेंट है स्टूडेंट्स दो सौ। इसके बाद में बैंक ओवरड्राफ्ट, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट जो कि बैंक ओवरड्राफ्ट पर साढ़े सात सौ रुपये है। एडवांस अप्रेंटिस प्रीमियम आपको सौ रुपये मिली है। क्रेडिटर अग्रिम प्राप्त कमीशन पचास रुपये है। क्रेडिट बैंक ओवरड्राफ्ट चार हजार, क्रेडिटर पांच हजार, बीपी पांच हजार। बैंक ओवरड्राफ्ट चार हजार, बीपी पांच हजार और साथ ही साथ क्रेडिटर भी पांच हजार। चिट्ठे का योग की अगर बात की जाए तो वो है सैंतीस हजार तीन सौ नब्बे दोनों पक्षों की ओर से। इसी के साथ उदाहरण संख्या नौ कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं उदाहरण संख्या दस की। ड्राइंग छह हजार रुपए जो कि पूंजी में से कम किया जाता है, डेटर असेट्स में दिखाया जाता है, कैरेज आउटवर्ड पीएनएल में दिखाया जाता है, स्थापना व्यय पीएनएल में दिखाए जाएंगे, ऋण पर ब्याज ये भी पीएनएल में दिखाया जाएगा, हस्तद रोकड़ बैलेंस शीट के असेट्स में दिखाया जाएगा, स्टॉक ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में because that is opening stock, motor car assets में, कैश एट बैंक असेट्स में, क्रेडिटर लायबिलिटीज में, कैपिटल लायबिलिटीज में, बंधक ऋण लायबिलिटीज में, संदिग्ध ऋण प्रावधान को आपको पता है Bad debts add new provision less old provision करके कैलकुलेशन करते हैं। सेल्स ट्रेडिंग में परचेज रिटर्न परचेज में से लेस होगा, डिस्काउंट को पीएनएल में दिखाया जाएगा, बीपी चिट्ठे के दायित्व पक्ष में दिखाया जाएगा, रेंट रिसीव्ड पीएनएल के क्रेडिट में। लैंड एंड बिल्डिंग असेट्स में, बैड डेट्स पीएनएल में, परचेज ट्रेडिंग में, परचेज सेल्स रिटर्न सेल्स में से लेस की जाएगी, एडवर्टाइजमेंट पीएनएल में, आंतरिक ढुलाई भाड़ा यानी कैरेज इनवर्ड बिल्कुल ट्रेडिंग में, कैरेज आउटवर्ड पीएनएल में, कैरेज इनवर्ड ट्रेडिंग में, rates taxes and insurance PNL में, जनरल एक्सपेंसेस पीएनएल में और बीआर को दिखाया जाएगा बैलेंस शीट के असेट्स में। ये तो बात हुई तलपट की मदों की। अब बात करते हैं समायोजनों की। भूमि व भवन पर पांच प्रतिशत की दर से और मोटर कार पर पंद्रह प्रतिशत की दर से डेप्रिसिएशन लगाना है। दोनों ही डेप्रिसिएशन को पीएनएल में दिखाया जाएगा और संबंधित संपत्ति में से लेस करेंगे चिट्ठे के संपत्ति पक्ष की ओर से। एक अप्रैल 2016 को पांच प्रतिशत की दर से ब्याज जो आपने लोन लिया है वो पांच परसेंट की दर से लिया है। तो मैं आपको यही समझाना चाहूंगा, आपके लोन का अमाउंट है सत्रह हजार, सत्रह हजार का पांच परसेंट आपने कब लिया है, एक अप्रैल सोलह को, वो कैलकुलेट करेंगे और फिर ये देखेंगे कितना ब्याज कम ज्यादा है, उस हिसाब से आउटस्टैंडिंग का समायोजन करेंगे, वो बात करेंगे जब पीएनएल बनाएंगे। स्टूडेंट समायोजन नंबर तीन बहुत ही अच्छा समायोजन है, लेकिन ये अलग ढंग का समायोजन है, ये आपको नहीं पढ़ाया गया है, ये सिर्फ इसी एग्जाम्पल में आया है और इसको हिंदी माध्यम की पुस्तकों में तो गलत ही कर रखा है, उसको मैं सही करवा रहा हूं, प्लीज ध्यान दें क्या समायोजन है। बारह सौ रुपए का माल ग्राहक को चौदह सौ रुपए में तीस मार्च 2017 को पसंदगी पर बेचा है। कब बेचा है? तीस मार्च 2017 को, और इकतीस मार्च को आप अपने अंतिम खाते बना रहे हैं, जिसे विक्रय में शामिल किया गया। पहली बात तो पसंदगी पर विक्रय होता क्या है? हर व्यापारी ये चाहता है कि उसका विक्रय बढ़े ताकि उसके लाभ बढ़े। इस कारण वो कई बार अपने ग्राहकों को बिना ऑर्डर आए ही उन्हें कोई नई तरीके का माल या अपने विक्रय को बढ़ाने के लिए माल उनके यहां पहुंचा देता है और ये कहता है कि आप केवल इसे अपने पास रखिए, क्योंकि यहां बात मैं कर रहा हूं निर्माता और थोक व्यापारी की या फुटकर व्यापारी की। तो निर्माता कहता है थोक व्यापारी को या फुटकर व्यापारी को आप माल रखिए, अपनी दुकान में माल को सजाइएगा, थोड़े दिन रखिएगा, अगर बिक जाए तो बेच दीजिएगा और नहीं बिके तो हमारा माल हमें वापस कर दीजिएगा। यानी कि इस शर्त के तौर पर माल हमने अपने ग्राहकों को बेचा है कि आपको पसंद आए तो रखिएगा, वरना कुछ समय बाद वापस कर दीजिएगा। तो यहां पर अपन ने ये माल बेचा है तीस मार्च को, इसे कहते हैं पसंदगी पर विक्रय, और ऐसे विक्रय को विक्रय नहीं मानना चाहिए जब तक सामने वाले का जवाब नहीं आए। लेकिन यहां पर आपने इसे विक्रय मान लिया जबकि ये विक्रय नहीं है, क्योंकि अभी तो तीस मार्च को भेजा है, तो अब पता नहीं अप्रैल में मई में कब उसका जवाब आएगा। तो यहां समायोजन क्या करना है सुन लें, ये चौदह सौ रुपए आपके विक्रय में शामिल कर लिए गए हैं, तो इसे एक तो इसमें सेल्स में से घटाया जाएगा, सेल्स ऑन अप्रूवल के नाम से। दूसरी बात, जब विक्रय में शामिल कर लिया गया तो देनदार भी बढ़े, क्योंकि ये तो उधार विक्रय है, तो डेटर में से भी चौदह सौ रुपए सेल ऑन अप्रूवल के नाम से कम होंगे। साथ ही साथ जो बुक में नहीं किया गया है लेकिन होना चाहिए वो क्या, जब ये माल ग्राहक का नहीं है, जब ये विक्रय नहीं है, तो ये माल वापस से हमारा है, और अगर माल हमारा है तो हमारा स्टॉक बढ़ेगा। जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक यहां पर दिया गया है तेरह हजार सात सौ रुपए समायोजन नंबर छह में, वो बढ़ जाएगा क्योंकि बारह सौ रुपए का स्टॉक जो हमारे गोदाम में तो नहीं है लेकिन हमारा माल किसी व्यापारी के पास पड़ा है। तो ये दोनों जगह जब ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट में जब आप क्लोजिंग स्टॉक दिखाएंगे तो वहां पर भी बारह सौ रुपए स्टॉक को बढ़ाकर दिखाएंगे और बैलेंस शीट के असेट्स में भी बढ़ाकर आपको दिखाना चाहिए। बुक में नहीं किया गया लेकिन गलत है, अगर आपने इसे विक्रय माना है तो इसका मतलब ये आपके स्टॉक में शामिल नहीं है, तो इसे जब आप विक्रय नहीं मान रहे हैं तो इसे वापस से आप अपना स्टॉक में शामिल करेंगे तो आपके स्टॉक का मूल्य भी इससे बढ़ना चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट। और बुक में अलग ढंग से, हमने अलग ढंग से हमने क्या क्या करना है, हमें चौदह सौ रुपए डेटर में से कम करना है, चौदह सौ रुपए सेल्स में से कम करना है, बारह सौ रुपए दोनों क्लोजिंग स्टॉक, दोनों क्लोजिंग स्टॉक असेट्स वाले क्लोजिंग स्टॉक में भी और ट्रेडिंग वाले क्लोजिंग स्टॉक में भी, दोनों में बारह सौ रुपए ऐड करने हैं क्योंकि अब ये माल हमारा हो गया है। वेतन के चौदह सौ रुपए व रेट्स के आठ सौ रुपए भी देने बाकी हैं, इसका आपको पता है, दोनों वेतन में भी जोड़ा जाएगा और रेट्स में भी जोड़ा जाएगा और साथ ही साथ चिट्ठे के दायित्व पक्ष में दिखाया जाएगा। विविध देनदारों पर संदिग्ध रहने के लिए पांच परसेंट आयोजन आपको बनाना है, डेटर्स पर आपको पांच परसेंट प्रोविजन काउंट करना है, वो न्यू प्रोविजन की कैलकुलेशन हम आपको डेटर को बढ़ा घटा के जब करेंगे तब समझाएंगे। क्लोजिंग स्टॉक तेरह सात सौ दोनों जगह दिखाना है, ट्रेडिंग में भी और बैलेंस शीट में भी, और साथ में चौदह सौ रुपए ऐड, सॉरी बारह सौ रुपए ऐड करने हैं। व्यापारी द्वारा एक हजार रुपए का माल निजी उपयोग के लिए लिया गया लेकिन इसकी प्रविष्टि खाता बहियों में नहीं की गई। आपने एक हजार रुपए का माल अपने निजी प्रयोग में लिया है और निजी प्रयोग में लिया है तो ये हो गया आहरण, लेकिन इस बार पैसा नहीं लिया, माल लिया है, तो अब नीचे समायोजन में है। वैसे ड्राइंग में आपको एक ही जगह सिखाया गया कि ड्राइंग अगर दे रखा हो तो उसे बैलेंस शीट बनाते समय कैपिटल में से लेस किया जाता है, लेकिन वो ड्राइंग तो तलपट वाला ड्राइंग होता है जो एक ही जगह आना है। ये समायोजन में है तो ये दो जगह आएगा। तो ये देखो व्यापार में क्या कमी कर रहा है, पैसे की कमी नहीं कर रहा है बल्कि किस चीज की कमी कर रहा है, माल की। तो हजार रुपए तो परचेज में से कम किए जाएंगे और हजार रुपए कैपिटल में से तो कम होने ही होने क्योंकि ये ड्राइंग है। पूर्वदत्त बीमा तीन सौ पचास रुपए प्रीपेड इंश्योरेंस को इंश्योरेंस में से कम करेंगे और बैलेंस शीट के असेट्स में दिखाएंगे। प्रबंधक को कमीशन पांच प्रतिशत की दर से कमीशन लगाने के पश्चात, यह भी काफी अच्छी कैलकुलेशन है, इसे जब हम पीएनएल के नेट प्रॉफिट में पहुंचेंगे तब बात करेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं ट्रेडिंग अकाउंट की। तो ट्रेडिंग अकाउंट से रिलेटेड मदें मैंने छांट ली है स्टूडेंट्स। जैसे सबसे पहले मुझे ओपनिंग स्टॉक दे रखा है ग्यारह हजार छह सौ अठहत्तर, तो मैं सबसे पहले ट्रेडिंग अकाउंट मेंटेन कर रहा हूं और यहां पर मैंने लिखा है ग्यारह हजार छह सौ अठहत्तर रुपए स्टॉक के। अब परचेज में मैं अगर बात करूं तो दो एडजस्टमेंट आपको करने, एक तो परचेज रिटर्न को लेस करना है और एक आपको ड्राइंग को लेस करना है। एक लाख चौंतीस हजार नौ सौ सोलह की परचेज रिटर्न है, वो सॉरी परचेज है एक लाख चौंतीस हजार नौ सौ सोलह। इसमें से हजार रुपए का माल तो आपने पर्सनल यूज के लिए किया है, वो तो कम करेंगे ही करेंगे। साथ ही साथ आपको दे रखी है क्रय वापसी जिसका अमाउंट है छब्बीस सौ बानवे रुपए। कितना स्टूडेंट्स? छब्बीस सौ बानवे। तो कुल मिलाकर एक लाख चौंतीस हजार नौ सौ सोलह में से आपको लेस करने हैं छत्तीस सौ बानवे रुपए। और जब आप ऐसा लेस कर देते हैं तो ये बचता है एक लाख इकतीस हजार दो सौ चौबीस रुपए। ये जोड़ बाकी करने के बाद आपका परचेज बचता है।
इसके बाद अगर ट्रेडिंग के खर्चे की बात की जाए तो आपको केवल एक खर्चा दे रखा है, कैरेज इनवर्ड सात हजार आठ सौ अट्ठावन रुपए, इसे लिख दीजिए सात हजार आठ सौ अट्ठावन रुपए। अब बात करते हैं सेल्स की, और सेल्स में भी दो समायोजन है, एक रिटर्न है। तो पहले हम सेल्स लिखते हैं, दो लाख बाईस हजार चार सौ छियासी रुपए हमें सेल्स दे रखी है स्टूडेंट्स, दो लाख बाईस हजार चार सौ छियासी। इसमें से एक तो हमें रिटर्न घटानी है और एक साथ ही साथ रिटर्न बेसिस ना, रिटर्न बेसिस यहां पर हमने लिखा है सेल्स ऑन रिटर्न बेसिस या सेल्स ऑन अप्रूवल होता है। तो रिटर्न बेसिस की जो सेल है वो चौदह सौ रुपए है स्टूडेंट्स, और सेल्स रिटर्न के लिए तो हमें तलपट में ही जाना होगा, और तलपट में सेल्स रिटर्न जो दी गई है वो दी गई है स्टूडेंट्स पंद्रह हजार छह सौ बयालीस रुपए, पंद्रह हजार छह सौ बयालीस, बयालीस रुपए, पंद्रह हजार छह सौ बयालीस रुपए। इन दोनों अमाउंट्स को आप दो लाख बाईस हजार चार सौ छियासी में से लेस कर दीजिए, और जब आप इसको लेस करते हैं स्टूडेंट्स तो ये बचता है दो लाख पांच हजार चार सौ चौवालीस, दो लाख पांच हजार चार सौ चौवालीस। इसके बाद में क्लोजिंग स्टॉक की अगर बात की जाए तो क्लोजिंग स्टॉक आपको दे रखा है तेरह हजार सात सौ रुपए, और उसमें आपको जोड़ने होंगे बारह सौ का माल, जो कि अब माल आपका वापस से हो गया है, क्योंकि आप इसे सेल्स और अप्रूवल यानी कि आप इसे विक्रय नहीं मान सकते हैं, क्योंकि अभी तक ग्राहक का जवाब नहीं आया है। और जब हम इसे जोड़ते हैं स्टूडेंट्स तो इसका अमाउंट आ रहा है चौदह हजार नौ सौ रुपए। तेरह सात सौ का स्टॉक समायोजन में दे रखा है, और इसके अलावा इस पॉइंट के बारह सौ रुपए का माल जो लागत है, लागत जुड़ेगी स्टॉक में, ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं हम जोड़ बाकी की, तो हमारा जो ट्रेडिंग अकाउंट है वो बिल्कुल रेडी है। अगर हम क्रेडिट का योग लगाएं स्टूडेंट्स तो क्रेडिट का हमारा योग आ रहा है दो लाख बीस हजार तीन सौ चौवालीस, दो लाख बीस हजार तीन सौ चौवालीस रुपए। और इसमें से डेबिट का योग अगर ग्यारह छह सौ अठहत्तर, एक इकतीस, दो सौ चौबीस और सात हजार आठ सौ अट्ठावन को जोड़ते हैं तो एक लाख पचास हजार सात सौ साठ रुपए इसका योग आ रहा है। अब आप अंतर निकाल लीजिए, six nine five eight four, उनहत्तर हजार पांच सौ चौरासी रुपए आपका ग्रॉस प्रॉफिट है, और बुक से बारह सौ रुपए ज्यादा आ रहा होगा, उसका कारण मैंने आपको बता दिया है, ये बारह सौ रुपए यहां जुड़ने चाहिए। तो बुक से अब की बार ग्रॉस प्रॉफिट भी चेंज होगा, नेट प्रॉफिट भी चेंज होगा और बैलेंस शीट का योग भी चेंज होगा। तो आपका ग्रॉस प्रॉफिट आ रहा है सिक्स नाइन फाइव एट फोर और जो टोटल आ रहा है वो आ रहा है दो लाख बीस हजार तीन सौ चौवालीस रुपए।
सकल लाभ ग्रॉस प्रॉफिट की गणना के बाद अब बात करते हैं लाभ हानि खाते की। तो लाभ हानि खाते में सबसे पहले आपको पता है कि ग्रॉस प्रॉफिट को क्रेडिट पक्ष की ओर ट्रांसफर करते हैं, तो सबसे पहले इसको ट्रांसफर करते हैं। उनहत्तर हजार पांच सौ चौरासी रुपए आपका ग्रॉस प्रॉफिट है, जो कि बुक से बारह सौ रुपए ज्यादा होगा। उसका रीजन आपको बता दिया गया है कि हमने अपने क्लोजिंग स्टॉक को बारह सौ रुपए से बढ़ाया है और बढ़ाना भी चाहिए। अब बात करते हैं मदों की, तो उसके लिए हमें तलपट में जाना होगा स्टूडेंट्स, और समायोजनों को भी एक एक को समझना होगा। तो पहले बात कर लेते हैं तलपट की मदों की, फिर बात करेंगे समायोजनों की। तलपट की मदों में अगर हम लाभ हानि खाते की मदों को छांटें तो कैरेज आउटवर्ड, एस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंसेस, ऋण पर ब्याज। इसके बाद में क्रेडिट की मदों में छांटें तो बट्टा और प्राप्त किराया, ये दोनों मदें क्रेडिट में हैं और ये डेबिट की मदें हैं। इसके अलावा डूबत ऋण है, विज्ञापन है, दर कर बीमा है, सामान्य व्यय है, काफी सारी मदें इसमें दी हुई है। समायोजन पहला भूमि व भवन पर पांच प्रतिशत की दर से और मोटर कार पर पंद्रह प्रतिशत की दर से हांस लगाएं। इन दोनों को हम कैलकुलेट करेंगे और पीएनएल में दिखाएंगे। एक अप्रैल को, ये मैं आपको समायोजन यहीं पर समझाना चाहूंगा। आपका जो ऋण है स्टूडेंट, सत्रह हजार रुपए का ऋण है और सत्रह हजार पर एक अप्रैल सोलह को आपने ऋण लिया है। आप अपने खाते इकतीस मार्च सत्रह को बना रहे हैं, इसका मतलब सत्रह हजार रुपए का पांच प्रतिशत पूरे साल का जब आप ब्याज काउंट करते हैं तो वो आता है आठ सौ पचास रुपए, यानी आपको ऋण पर आठ सौ पचास रुपए ब्याज का भुगतान कर देना चाहिए था। लेकिन जब आप तलपट में देखते हैं तो आपको नजर आता है ऋण पर ब्याज चार सौ रुपए, इसका मतलब साढ़े चार सौ रुपए अभी देना बाकी है। That is outstanding interest on loan. इसे इंटरेस्ट ऑन लोन में जोड़ा जाएगा, चार सौ में साढ़े चार सौ जोड़े जाएंगे ताकि पीएनएल में आठ सौ पचास दिखाए जा सके और साथ ही साथ बैलेंस शीट में चिट्ठे के दायित्व पक्ष में दिखाया जाएगा। इसके अलावा और अगर समायोजनों की बात करें तो बारह सौ रुपए इसका पीएनएल पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वेतन के चौदह सौ रुपए और रेट्स के आठ सौ रुपए अभी देने बाकी हैं। तो जब आप तलपट में जाते हैं तो आपको वेतन नाम की कोई मद नजर आती ही नहीं है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि हम वेतन को जोड़ेंगे काहे में, कोई दिक्कत नहीं है, जब नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप आउटस्टैंडिंग सैलरी या सैलरी के नाम से चौदह सौ रुपए पीएनएल में दिखा दें और उतने के उतने ही बैलेंस शीट के लायबिलिटीज में शो कर दें और रेट्स में आठ सौ रुपए जोड़कर फिर बैलेंस शीट के लायबिलिटीज में शो करें। विविध देनदार पर पांच परसेंट आयोजन बनाना है, वो कैलकुलेट करेंगे। और पॉइंट नंबर छह का पीएनएल पर कोई फर्क प्रभाव नहीं पड़ेगा, सात का नहीं पड़ेगा, बीमे को आपको लेस करना। और पॉइंट नंबर नौ मैनेजर का कमीशन वो तो पीएनएल बन जाने के बाद ही कैलकुलेट होगा। तो आइए शुरू करते हैं मदों को, आपका पीएनएल बनाना चालू करते हैं। पीएनएल के लिए सबसे पहले आउटस्टैंडिंग सैलरी 1400 या केवल सैलरी भी लिख दें स्टूडेंट्स, आउटस्टैंडिंग सैलरी ना लिखें, लेकिन ये इसलिए दिखाकर दर्शाई गई पूरी की पूरी ही आउटस्टैंडिंग और ये चिट्ठे के दायित्व पक्ष में भी जाएगी। इसके बाद में कैरेज आउटवर्ड और एस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंसेस के अमाउंट जो हैं 2808 और सोलह एक सौ चौरानवे, अट्ठाईस सौ आठ रुपए और सोलह हजार एक सौ चौरानवे रुपए। इसके बाद में बात करना चाहूंगा बेड डेट्स की, तो तलपट में जो बेड डेट्स हैं स्टूडेंट्स वो आपको दिए गए हैं बारह सौ पचास रुपए। तो सबसे पहले तो आप उसे लिखें, फर्दर बेड डेट्स इस क्वेश्चन में है नहीं। अब मैं आपसे बात करना चाहूंगा आपके देनदारों की, तो तलपट में जब आप अपने देनदारों को देखेंगे तो आपको नजर आएगा आपके देनदार हैं अड़तीस हजार दो सौ रुपए के, इसमें से चौदह सौ रुपए सेल ऑन अप्रूवल के आपको कम करने चाहिए क्योंकि आपने इसे विक्रय मान लिया है, जबकि पसंदगी पर विक्रय विक्रय नहीं होता है। तो पहले देनदारों को कम करें, और जब आप चौदह सौ रुपए से देनदारों को कम करते हैं स्टूडेंट्स तो आपके सही देनदार निकल कर आते हैं छत्तीस हजार आठ सौ, और छत्तीस हजार आठ सौ पर आपको कितना प्रतिशत नया प्रोविजन बनाना है, पांच प्रतिशत नया प्रोविजन बनाना है। और जब आप ये भी काउंट कर लेते हैं तो ये आता है अट्ठारह सौ चालीस रुपए, यानी कि आपको आपका जो न्यू प्रोविजन है वो हो गया अट्ठारह सौ चालीस रुपए। इनको जब आप जोड़ते हैं तो ये आता है तीन हजार नब्बे, क्योंकि आपको फॉर्मूला यही बताया गया bad debts plus new provision minus old provision. तो अब बात करते हैं ओल्ड प्रोविजन की। ओल्ड प्रोविजन आपको तलपट के क्रेडिट पक्ष में दे रखा होगा जो कि है चौदह सौ बीस रुपए। तो चौदह सौ, तीन हजार नब्बे में से जब आप चौदह सौ बीस रुपए को लेस करेंगे तो वास्तविक हानि जो है स्टूडेंट्स वो निकल कर आएगी सोलह सौ सत्तर रुपए, यानी कि बारह सौ पचास डूब गया, अठारह सौ चालीस डूबने की संभावना है, कुल हानि हो गई तीन हजार नब्बे, जिसमें से चौदह सौ बीस का हमने कोष बना रखा है, तो हानि को इससे चार्ज किया जाएगा और बची हुई हानि को लाभ हानि खाते से चार्ज किया जाएगा। और खर्चे अगर हम देखें तो रेट्स, टैक्सेस एंड इंश्योरेंस जो कि हमें तलपट में मिलेंगे सतहत्तर सौ बयासी, और इसके स्टूडेंट्स दो समायोजन हैं, तो आप लिखें रेट्स, टैक्सेस एंड इंश्योरेंस सतहत्तर सौ बयासी। और अब इसके दो एडजस्टमेंट मैं आपको समायोजन में बताना चाहूंगा। पॉइंट नंबर आठ दे रखा है, एक तो तीन सौ पचास रुपए लेस करने हैं और इसके अलावा आठ सौ रुपए आउटस्टैंडिंग के ऐड करने हैं। एक ही खर्चे में दो समायोजन है, तो तीन सौ पचास तो करने हैं लेस प्रीपेड इंश्योरेंस और आठ सौ रुपए आउटस्टैंडिंग रेट्स के करने हैं ऐड। और जब आप ऐसा कर लेते हैं तो यह आता है आठ हजार दो सौ बत्तीस रुपए एडजस्टमेंट करने के बाद। इसके अलावा अगर बात की जाए तो अब और कौन-कौन से खर्चे हैं, एक आपको विज्ञापन नाम का खर्चा दिया हुआ है जो कि है पैंतालीस सौ अट्ठाईस रुपए, पैंतालीस सौ अट्ठाईस रुपए आपको विज्ञापन दिया हुआ है, तो वो लिख दीजिए। इंटरेस्ट ऑन लोन समझा चुका हूं, लेकिन फिर से समझा रहा हूं आपको। तलपट में चार सौ रुपए दे रखा है स्टूडेंट्स, जबकि आपका जो ऋण है वो जब आप तलपट के क्रेडिट में देखते हैं तो आपको सत्रह हजार रुपए का नजर आता है, उस पर पांच प्रतिशत पूरे साल का, क्योंकि एक अप्रैल को हमने लोन लिया है, इकतीस मार्च को हम अंतिम खाते बना रहे हैं, तो जब हम इसका कैलकुलेशन करते हैं तो ब्याज निकल कर आता है आठ सौ पचास, जबकि हमने चुकाया कितना है चार सौ, तो चार सौ पचास आउटस्टैंडिंग होगा, उसे आप यहां ऐड करके चिट्ठे के दायित्व पक्ष में लिखें, तो ये हो गया आठ सौ पचास रुपए। जर्नल एक्सपेंसेस की बात करूं तो जर्नल एक्सपेंसेस आपको तलपट में दिए गए हैं और कितने दिए गए हैं, आठ हजार नौ सौ अठहत्तर रुपए स्टूडेंट्स, आठ हजार नौ सौ अठहत्तर रुपए। इसके बाद में अगर बात करूं तो दो संपत्तियों पर आपको डेप्रिसिएशन लगाना है, उसके लिए समायोजन नंबर एक कह रहा है कि भूमि व भवन पर पांच परसेंट कैलकुलेशन करें और मोटर कार पर पंद्रह प्रतिशत। तो आइए पहले देखते हैं भूमि व भवन है कितना। तो भूमि भवन की अगर बात करूं स्टूडेंट्स तो भूमि और भवन का चौबीस हजार रुपए अमाउंट है, जिस पर आपको पांच प्रतिशत डेप्रिसिएशन लगाना है और पांच प्रतिशत डेप्रिसिएशन आता है बारह सौ रुपए, जबकि मोटर कार का जो अमाउंट है स्टूडेंट्स वो है अट्ठारह हजार रुपए और अट्ठारह हजार पर आपको डेप्रिसिएशन काउंट करना है पंद्रह प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत डेप्रिसिएशन होता है सत्ताईस सौ रुपए। इसका आता है बारह सौ और उसका आता है सत्ताईस सौ रुपए। तो आइए डेप्रिसिएशन भी लिख देते हैं। लैंड एंड बिल्डिंग का डेप्रिसिएशन जो है वो आता है बारह सौ और इसका डेप्रिसिएशन आता है सत्ताईस सौ और कुल डेप्रिसिएशन जो है स्टूडेंट्स वो आ जाता है तीन हजार नौ सौ रुपए। अब मैनेजर कमीशन की गणना, क्रेडिट की मदें अभी हम लिखना छोड़ चुके हैं, तो तलपट में देखिए दो मदें आपको क्रेडिट में दे रखी है जो हमने टिक लगाई है, आठ सौ अस्सी और पांच सौ, इन दोनों मदों को और लिख दीजिए आठ सौ अस्सी और पांच सौ। अब सारे समायोजन मैं आपको समझा चुका हूं और अब मैं बात करने जा रहा हूं समायोजन नंबर नौ की। प्रबंधक को कमीशन पांच प्रतिशत की दर से कौन से लाभ पर देना है? निवल लाभ पर, शुद्ध लाभ पर। आपको जब मैनेजर के कमीशन का समायोजन समझाया गया था तो आपको बताया गया था कि मैनेजर को कमीशन जो दिया जाता है वो लाभों पर दिया जाता है, लेकिन लाभ भी दो तरीके के, मतलब जो दर है वो दो तरीके से तय की जा सकती है। शुद्ध लाभ जो हो वो कमीशन लगाने के बाद वाले लाभ पर दिया जाए या पूर्व वाले लाभ पर। तो यहां बाद वाले लाभ पर कहना चाह रहा है, यानी कि ये क्या कहना चाह रहा है मैं आपको समझाता हूं। ये ये कहना चाहता है कि आप ये जो आपने पीएनएल बनाया है, ये जो आपने पीएनएल बनाया है इसका, इसमें से इन सभी मदों को जोड़ने के बाद और ये सारी मदों को घटाने के बाद जो प्रॉफिट आ रहा है, मैनेजर कमीशन को भी घटाने के बाद जो प्रॉफिट आ रहा है उसका पांच परसेंट देना है। लेकिन हम मैनेजर कमीशन तो नहीं घटा सकते क्योंकि वो तो कैलकुलेट करना है, लेकिन ये कह रहा है मैनेजर कमीशन भी घटाओ, यानी इसको घटाने के बाद। और जब ऐसी सिचुएशन होती है तो जो लाभ आता है उस पर कैलकुलेशन करते हैं दर बटा सौ प्लस दर। तो मैनेजर कमीशन का हमने वर्किंग नोट पहले से स्लाइड में ही रेडी किया हुआ है, मैं आपको उसी के माध्यम से समझा रहा हूं, जरा गौर करें स्टूडेंट्स।
जब मैं इधर का टोटल लगाता हूं, इधर का, तो आप पाएंगे इसका टोटल ये आ रहा है सत्तर हजार नौ सौ चौंसठ रुपए। कितना आ रहा है? सत्तर हजार नौ सौ चौंसठ रुपए इन तीन मदों का टोटल। और डेबिट का आप जब चौदह सौ से लेकर उनचालीस सौ तक टोटल लगाएंगे स्टूडेंट्स, तो वो आएगा अड़तालीस हजार पांच सौ साठ रुपए टोटल। कितना आएगा? अड़तालीस हजार पांच सौ साठ रुपए। उसमें बाईस चार सौ चार बचेगा। ये मैनेजर, ये शुद्ध लाभ है, मैनेजर को कमीशन देने से पहले बाकी सारे खर्चे घटाने के बाद, जबकि कमीशन जो देना है वो कमीशन घटाने के बाद वाले लाभ पर देना है, जैसा इसमें लिखा हुआ है। तो आपको इस बाईस चार सौ चार पर कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, पांच बटा एक सौ पांच, बाईस चार सौ चार इंटू पांच बटा एक सौ पांच, जो आपको सिखाया गया दर बटा सौ प्लस दर, तो आपका मैनेजर कमीशन आ रहा है स्टूडेंट्स एक हजार सड़सठ रुपए। कितना आ रहा है? एक हजार सड़सठ रुपए। एक बार फिर देख लें, क्रेडिट की तीनों मदों को जोड़ा, डेबिट की सारी मदों को जोड़ा, कहां तक? उनचालीस सौ तक, तो उनका टोटल ये आ रहा था, अंतर बाईस चार सौ चार, जिस पर पांच बटा एक सौ पांच काउंट कर लिया। अब बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो क्रेडिट की मदों का टोटल तो सत्तर नौ सौ चौंसठ ही आएगा, क्योंकि क्रेडिट में कुछ बढ़ा नहीं है, लेकिन डेबिट की मदों का योग अब बढ़ जाएगा, अड़तालीस पांच सौ साठ की जगह हो जाएगा उनचास हजार छह सौ सत्ताईस, क्योंकि एक हजार सड़सठ और बढ़ गए, तो नेट प्रॉफिट आएगा इक्कीस तीन सौ सैंतीस रुपए। नेट प्रॉफिट लिख दें इक्कीस हजार तीन सौ सैंतीस रुपए, और दोनों तरफ का टोटल जो कि बताया गया है सत्तर हजार नौ सौ चौंसठ रुपए, सत्तर हजार नौ सौ चौंसठ रुपए। और कैलकुलेशन आप समझनी है तो आप स्लाइड को रोककर समझ सकते हैं। मैनेजर कमीशन एक हजार सड़सठ यहां खर्चे के रूप में लिखा ही गया है। साथ ही साथ आपको पता है स्टूडेंट्स, मैनेजर कमीशन अभी बकाया होगा, क्योंकि अभी तो लाभों पर निकाला है, तो इस साल का कमीशन इस साल नहीं दे पाएंगे, तो इसे चिट्ठे के दायित्व पक्ष में दिखाया जाएगा। तो अब बात करते हैं बैलेंस शीट की, और बैलेंस शीट के लिए पहले मदों को छांटना होगा। तो आइए चलते हैं तलपट की ओर। आहरण कैपिटल में से लेस होगा, सन्ड्री डेटर को बैलेंस शीट के असेट्स में दिखाया जाएगा, ऋण पर ब्याज नहीं, कैश इन हैंड को असेट्स में दिखाया जाएगा, मोटर कार को असेट्स में दिखाया जाएगा, कैश एट बैंक को असेट्स में दिखाया जाएगा, क्रेडिटर को लायबिलिटीज में, कैपिटल को लायबिलिटीज में, बंधक लोन को लायबिलिटीज में, इसके अलावा बीपी को लायबिलिटीज में, लैंड एंड बिल्डिंग को असेट्स में, प्राप्य पत्र को असेट्स में। क्लोजिंग स्टॉक है ही, भूमि भवन का डेप्रिसिएशन संबंधित संपत्ति में से घटाएंगे। पांच परसेंट जो ब्याज साढ़े चार सौ रुपए आउटस्टैंडिंग उसे बैलेंस शीट के दायित्व में दिखाएंगे। बारह सौ रुपए स्टॉक में जोड़ेंगे, चौदह सौ रुपए देनदारों में से घटाएंगे। वेतन के चौदह सौ रुपए दायित्व में आउटस्टैंडिंग सैलरी के नाम से लायबिलिटीज में दिखाएंगे। आठ सौ रुपए रेट्स के देने हैं, ये भी लायबिलिटीज में आएंगे। विविध देनदारों पर पांच परसेंट आयोजन बनाना है जो कि आप बनाएंगे, अट्ठारह सौ चालीस रुपए कैलकुलेट हुआ था छत्तीस हजार आठ सौ पर, वो आप लेस करेंगे। किसमें से? डेटर में से। तो डेटर में से दो चीजें लेस होगी, सेल ऑन अप्रूवल और न्यू पीवीडी। क्लोजिंग स्टॉक तेरह हजार सात सौ दिखाएंगे दिखाएंगे, साथ में इसमें बारह सौ रुपए ऐड करेंगे सेल ऑन अप्रूवल के। एक हजार रुपए का माल परचेज में से आप कम कर चुके हैं, आप कैपिटल में से कम करेंगे ड्राइंग मानते हुए। प्रीपेड इंश्योरेंस को असेट्स में दिखाएंगे और मैनेजर का कमीशन जो आपने काउंट किया एक हजार सड़सठ रुपए, वो छठे के दायित्व पक्ष में दिखाया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं बैलेंस शीट की मदों को। सबसे पहले कैश इन हैंड इकसठ सौ रुपए, कैश इन हैंड इकसठ सौ, कैश एट बैंक और बी आर तेरह सात सौ चौसठ, नौ हजार एक सौ दस, नौ हजार एक सौ दस, तेरह सात सौ चौसठ, डेटर अड़तीस दो सौ, सेल ऑन चौदह सौ और न्यू पीबीडी अट्ठारह सौ चालीस आपने काउंट किया था। इन दोनों अमाउंट्स को आप अड़तीस हज़ार दो सौ रुपये में से क्या कर दें, लेस कर दें। और जब आप ऐसा करते हैं तो चौंतीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये के देनदार आपके पास नेट बैलेंस बचते हैं। इधर से कैपिटल और ड्राइंग और इनकी भी बात कर लेते हैं। तो गुड्स एक हज़ार रुपये का आपने निजी प्रयोग के लिए निकाला था। नेट प्रॉफिट जो आ रहा है आपका स्टूडेंट्स वो आ रहा है इक्कीस हज़ार तीन सौ सैंतीस रुपये। और कैपिटल की अगर बात की जाए साठ हज़ार रुपये की कैपिटल है। इक्यासी हज़ार तीन सौ सैंतीस। और ड्राइंग की अगर बात करें स्टूडेंट्स तो जो ड्राइंग है वो तलपट से लेने होंगे। एक हज़ार रुपये का ड्राइंग तो नीचे दिया हुआ है, वो तो हमने ले लिया। ड्राइंग हमें दे रखे हैं छः हज़ार रुपये, तो सात हज़ार रुपये आप इसमें से लेस कर दें।
और जब आप ऐसा करते हैं तो ये आता है चौहत्तर हजार तीन सौ सैंतीस। इसके बाद में लोन जो कि सत्रह हजार रुपए का है और आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट ऑन लोन साढ़े चार सौ रुपये है। और समायोजनों की अगर बात करें तो आउटस्टैंडिंग सैलरी बिल्कुल चौदह सौ रुपये दे रखी है और आउटस्टैंडिंग रेट्स एंड टैक्सेस आठ सौ रुपये समायोजन में आप देख लें स्टूडेंट्स। आउटस्टैंडिंग मैनेजर कमीशन एक हज़ार सड़सठ है। अब क्रेडिटर और बीपी का अमाउंट आपको तलपट से उठाना होगा, तो क्रेडिटर और बीपी का अमाउंट अगर देखें स्टूडेंट्स तो क्रेडिटर सोलह आठ सौ दो, बीपी पाँच हज़ार चार सौ अट्ठाईस, सोलह आठ सौ दो और पाँच हज़ार चार सौ अट्ठाईस रुपये इनका अमाउंट दिया हुआ है। सोलह हज़ार आठ सौ दो और पाँच हज़ार चार सौ अट्ठाईस, ये हमने बैलेंस शीट की मदों को लायबिलिटी साइड को पूरा किया। अब बात करते हैं असेट्स की, तो लैंड एंड बिल्डिंग का आ, मोटर कार का अमाउंट जो है वो था अट्ठारह हज़ार रुपये और इसका डेप्रिसिएशन था सत्ताईस सौ रुपये, तो ये है पंद्रह हज़ार तीन सौ। लैंड एंड बिल्डिंग की बात करूँ तो ये चौबीस हज़ार का अमाउंट था और इस पर डेप्रिसिएशन था बारह सौ, तो ये अमाउंट आ गया बाईस हज़ार आठ सौ। क्लोजिंग स्टॉक के बारे में तेरह हज़ार सात सौ का क्लोजिंग स्टॉक है, चौदह सौ रुपये सेल ऑन अप्रूवल है, तो ये हो गया आपके चौदह सौ नहीं है सॉरी बारह सौ रुपये, बारह सौ रुपये सेल ऑन अप्रूवल है क्योंकि स्टॉक में लागत पर जोड़ा जाएगा, तो बारह सौ रुपये का सेल ऑन अप्रूवल जो है तो ये हो गया चौदह हज़ार नौ सौ। और अब है प्रीपेड इंश्योरेंस, वो आपको समायोजनों में से मिलेगा, तो जो पूर्वदत्त बीमा है वो है तीन सौ पचास रुपये। पूरी मदों को लिख दिया है, बैलेंस शीट का टोटल अगर लगाएं, बैलेंस शीट के योग की अगर बात करें तो बैलेंस शीट का योग जो है स्टूडेंट्स वो आता है एक लाख सत्रह हजार दो सौ चौरासी रुपए। इसी के साथ आज सभी उदाहरण आपके इस अध्याय के पूरे होते हैं। अगले वीडियोस में आगे के प्रश्नों के साथ बात की जाएगी, तब तक के लिए धन्यवाद।